Hello students, तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे जो Fluid mechanics का PSC(AE) के अंदर 2020 असिस्टेंट इंजीनियर, तो कौन-कौन सा पोर्शन हम लोग को बहुत ज़्यादा अच्छा से पढ़ना है और शॉर्ट टाइम के अंदर उसको प्रिपेयर करना है। तो ऐसे ही वीडियो और भी डाला हुआ है, हो सके तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया रहेगा, आप लोग जा सकते हैं वहाँ पर उसको चेकआउट कर सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो बहुत सारा शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। तो आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं कि Fluid mechanics, Fluid mechanics का हम लोग पहले हम लोग देखेंगे कि प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड के अंदर हम लोग को पढ़ना कौन कौन सा पोर्शन है। तो प्रॉपर्टी किसके अंदर हमको देखना है कि टाइप्स ऑफ फ्लूइड कौन कौन सा है, फिर प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड कौन कौन सा होगा। यहाँ से डेंसिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, डेंसिटी के ऊपर टेम्परेचर अफेक्शन हम लोग को देखना पड़ेगा। फिर हर एक का यूनिट हम लोग को देखना है। फिर हम लोग का जो, जो हम लोग का न्यूटन्स और नॉन न्यूटन्स फ्लूइड होता है उसको भी एक डायग्राम है, उसको देखना है। फिर types of time dependent fluid होता है, टाइम इंडिपेंडेंट फ्लूइड होता है, उसका टाइप को भी देखना है उस विथ एग्जाम्पल कि ब्लड बोल देगा ब्लड कौन सा टाइप का फ्लूइड है, या बोल देगा मिल्क कौन सा टाइप का फ्लूइड है। तो ये जो पोर्शन है ये प्रॉपर्टीज़ वाला पोर्शन को पूरा पूरी अच्छा से हम लोग को देखना है। इसके बाद नेक्स्ट एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है जो मेरा सरफेस टेंशन, इसका यूनिट कहाँ पर होता है, कितना यूनिट होता है, कैसे इसका आ, काम किया जाता है, इसको भी देखना है। फिर हम लोग का कैपिलरी राइज क्या होता है, कैपिलरी फॉल क्या होता है, फॉल क्या होता है, और सरफेस टेंशन के अंदर हम लोग का जब बबल होगा तब के कितना वैल्यू होता है, जब हम लोग का लिक्विड जेट होगा तब कितना वैल्यू होता है, ये सब हम लोग को याद रखना पड़ेगा। तो यहाँ से यही वाला जो पोर्शन है इसको बहुत ज़्यादा अच्छा से देख लेना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आने का चांस बहुत ज़्यादा हाई रहता है। तो सेकंड हम लोग देखेंगे कि प्रोसेस ऑफ मेजरमेंट, द प्रेस, जो हम लोग को प्रेशर मेजरमेंट के अंदर हम लोग देखना है कि प्रेशर डायग्राम क्या होगा, प्रेशर डायग्राम हम लोग को देखना है, ये डायग्राम क्या होता है। फिर इसका मेजरमेंट, ठीक है, मैनोमीटर और पीजोमीटर के अंदर कैसे कैसे मेजरमेंट किया जाता है। यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन आ सकता है कि मैनोमीटर में क्या होता है और पीजोमीटर में क्या होता है। तो ये दोनों तीन, तीन को चीज़ को अच्छा से देख लेना। फिर इसके बाद हम लोग जो हाइड्रोस्टेटिक फोर्स होगा, हाइड्रोस्टेटिक फोर्स के अंदर हम लोग को देखना है कि सेंटर प्रेशर क्या है, फिर हम लोग का है टोटल प्रेशर क्या है। यहाँ से छोटा छोटा न्यूमेरिकल देखने लेना तो ही ये जो चैप्टर है ये पीएससी के लिए हो जाएगा। इसके बाद जो हम लोग का है जो हम लोग का है बायंसी एंड फ्लोटिंग, तो बायंसी क्या होता है, बायंसी को हम लोग को देखना है कि बायंसी क्या होता है। फिर हम लोग का जो कंडीशंस होता है कि जो हम लोग का स्टेबिलिटी कंडीशन होगा, तो स्टेबिलिटी कंडीशन को हम लोग देखना है फॉर लिक्विड कंडीशन के लिए या फुल्ली सबमर्ज कंडीशन के लिए, उसको भी देखना है। फिर मेटा सेंटर क्या होता है, टाइम डिपेंडेबल जो ऑक्सीलरेशन होता है, ऑसिलेशन हम लोग को ये भी चीज़ देखना है, यहाँ से क्वेश्चन आता है टाइम डिपेंडेबल ऑसिलेशन से। मेटा सेंटर हाइट से भी क्वेश्चन आ सकता है, तो न्यूमेरिकल छोटा छोटा है, इसको देख लेना एक बार।
इसके बाद हम लोग को देखना है कि पाइप लॉस, पाइप लॉस के अंदर हमको क्या देखना है। पाइप लॉस के अंदर टाइप्स ऑफ पाइप लॉस, जैसे कि हम लोग का मेजर लॉस है, माइनर लॉस है, तो मेजर लॉस किसके लिए होता है, माइनर लॉस किसके लिए होता है, किसके लिए कितना वैल्यू होता है, छोटा छोटा न्यूमेरिकल है इसके अंदर, तो इसको भी थोड़ा बहुत देख लेना, तो मैक्सिमम हम लोग का ये वाला पोर्शन खत्म हो जाएगा। और जो हमका ना और भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि मेरा है वाटर हैमर। तो वाटर हैमर से क्वेश्चन आ सकता है कि वाटर हैमर क्या है, वाटर हैमर के लिए जो टाइम डिपेंडेंस होता है वो कितना होता है, वो ग्रेटर देन होता है, लेस देन होता है, या वहाँ से क्वेश्चन आ सकता है ऐसा करके कि जो हम लोग का लेस वाटर हैमर होता है उसके लिए टाइम डिपेंडेंट से वैल्यू कितना होता है, ग्रेटर देन के लिए कितना होता है, ये सब क्वेश्चन आ सकता है। फिर हम लोग का जो होगा टारबी, जो हम लोग का होगा ये टरबाइन के पास, टरबाइन से हम लोग क्वेश्चन आ सकता है, टाइप्स ऑफ टरबाइन से क्वेश्चन आ सकता है कि जो पेल्टन टरबाइन होगा या इम्पल्स टरबाइन होगा, वो कौन सा टाइप का टरबाइन है, रिएक्शन है या इम्पल्स टरबाइन है, उससे क्वेश्चन आ सकता है। फिर जो टरबाइन का जो स्पीड है उसके बेसिस में बोल सकता है कि कौन सा सबसे ज़्यादा स्पीड देता है, कौन सा सबसे लो स्पीड देता है, डिस्चार्ज किसका ज़्यादा होता है, हाई किसका डिस्चार्ज होता है, ये सब हम लोग को पूछ सकता है एग्जाम के अंदर, तो इसको देखना। फिर जो हम लोग का फ्लो रेशियो होता है इसको देखना है। फिर नंबर ऑफ वेन्स कितना रहता है, ये फ्लो रेशियो और नंबर ऑफ वेन्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो हम लोग का इंपॉर्टेंट है ये है स्पेसिफिक स्पीड। तो टरबाइन का जो फॉर्मूला होता है, टरबाइन का एक स्पेसिफिक स्पीड होता है, उसको भी हम लोग को देखना है। फिर पंप का भी एक स्पेसिफिक स्पीड का फॉर्मूला होता है, उसको भी हम लोग को देखना है। और हम लोग को देखना है कि एफिशिएंसी का एक फॉर्मूला आता है जिसको हम लोग एफिशिएंसी से रिप्रेजेंट करते हैं, तो एफिशिएंसी का क्वेश्चन दो तीन बार आया है, उसको थोड़ा बहुत देख लेना क्योंकि एफिशिएंसी क्वेश्चन आ सकता है। इसके बाद जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो मेरा ओपन चैनल फ्लो है, यहाँ से ही मेरा मैक्सिमम दो तीन क्वेश्चन अप्रोक्सीमेट फ्लूइड के अंदर मान लेते हैं हम तो दस क्वेश्चन आता है, तो वहाँ से सात को तीन क्वेश्चन चार क्वेश्चन हम लोग का ओपन चैनल से ही आ जाता है। ओपन चैनल के अंदर हमको देखना है कि टाइप्स ऑफ चैनल क्या होता है, फिर कितना नंबर ऑफ चैनल्स है, कौन सा मेरा सुइटेबल चैनल है। फिर उसके बाद हम लोग टाइप्स ऑफ चैनल को जो क्लासीफाई करेंगे कि एम वन कौन सा है, एम टू कौन सा है, एस वन कौन सा है, एस टू कौन सा है, ऐसे करके हम लोग का बारह को चैनल है, बारह का चैनल को हमको दिखाना पड़ेगा कि कौन सा कितना कंडीशन के अंदर वो मेंटेन होता है। फिर हम लोग का क्या है, क्रिटिकल फ्लो क्या होता है, फिर एनर्जी डायग्राम जो होता है वो हम लोग का सुपर क्रिटिकल, सब क्रिटिकल और क्रिटिकल जोन को दिखाना पड़ता है। यहाँ से क्वेश्चन आने का बहुत ज़्यादा चांस है। जो हम लोग का एनर्जी डायग्राम है इसको अच्छा से देख लेना। फिर और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि मेरा मोस्ट इकोनॉमिकल चैनल, तो मोस्ट इकोनॉमिकल चैनल बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से बार बार क्वेश्चन आया है कि मोस्ट इकोनॉमिकल चैनल कौन सा होता है, किसके ऊपर डिपेंड करता है, तो यहाँ पर से जो क्वेश्चन है इसको अच्छे से देख लेना। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्या है, हाइड्रोलिक जंप से क्वेश्चन आ सकता है। हाइड्रोलिक जंप जब होगा तब क्या होगा, हम लोग जानते ही है कि सब क्रिटिकल टू सुपर क्रिटिकल हो सकता है उसके अंदर, या सुपर क्रिटिकल से सब क्रिटिकल होता है, ऐसा कुछ क्वेश्चन आ सकता है। फिर हम लोग का क्या है, फ्रॉड नंबर क्या है, फ्रॉड नंबर का वैल्यू क्या होता है। अच्छा, एक चीज़ बोलते हैं कि जो भी यहाँ पर नंबर है, जैसे कि फ्रॉड नंबर बोलो, मैक नंबर बोलो, ये हम लोग का यूलर्स नंबर बोलो, तो ये सब रेनॉल्ड्स नंबर बोलो, जो भी नंबर है इसको अच्छे से देख लेना, इसका रेशियो आ सकता है। तो यहाँ से इतना ही थोड़ा बहुत पोर्शन है, और भी थोड़ा डीपली क्वेश्चन है, इसको थोड़ा बहुत देख लेना, डिस्कस कर लेना। तो हम लोग का जो ओपन चैनल का पोर्शन ये ख़त्म हो चुका है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। तो इसके बाद हम लोग कोई चैप्टर के अंदर इसको इंक्लूड नहीं किए हैं, मगर ये जो चीज़ हम लोग यहाँ पर पॉइंट आउट किए हैं, यहाँ से क्वेश्चन आने का बहुत ज़्यादा चांस है, तो इसीलिए हम लोग इसको पूरा पूरा सब्जेक्ट को ही यहाँ से हम लोग उठा लिए हैं। तो मेरा क्या है, मेरा पोर्शन मेरा है कि रोटेशनल फ्लो किसको बोला जाता है, कौन सा कंडीशन के लिए उसको रोटेशनल फ्लो बोला जाता है, फिर इरोटेशनल फ्लो क्या होता है। फिर हम लोग का क्वेश्चन आ सकता है कि जो हम लोग का है सेंट्रीफ्यूगल पंप है, फिर हम लोग का रेसिप्रोकेटिंग पंप है, ये कितना हेड में काम करता है, हाई हेड में, लो हेड में कब यूज़ किया जाता है, क्यों यूज़ किया जाता है, ये क्वेश्चन आ सकता है। फिर हम लोग का यूनिफॉर्मल फ्लो क्या है, नॉन यूनिफॉर्मल फ्लो क्या है, स्टेडी फ्लो क्या है, नॉन स्टेडी फ्लो क्या है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। फिर हम लोग का वो क्वेश्चन आ सकता है कॉम्प्रेसिबल फ्लो क्या होता है, इनकॉम्प्रेसिबल फ्लो क्या होता है, स्ट्रीम लाइन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये स्ट्रीम लाइन से क्वेश्चन आने का चांस है, स्ट्रीम लाइन को अच्छे से पढ़ना। इसके बाद हम लोग का है एक्सीलरेशन फ्लो, एक्सीलरेशन फ्लो का एक फॉर्मूला है, उसको देखना अच्छा से, वहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। वॉर्टेक्स मोशन, वॉर्टेक्स मोशन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि फ्री फ्री वॉर्टेक्स कब होता है, फोर्स वॉर्टेक्स कब होता है, इसका कंडीशन क्या होता है, तो इसको अच्छा से देख लेना। इसके बाद हम लोग को देखना है कि जो kinetics and momentum correction factor है, यहाँ से क्वेश्चन बार बार आया है, तो इसको छोड़ना मत, इसको अच्छा से देख लेना। जो फॉर्मूला है ये फॉर्मूला को अच्छा से देखना, momentum correction factor and kinetic correction factor. फिर इसके बाद C D coefficient of discharge, C V coefficient of जो हम लोग का वेलोसिटी और सी वी जो सी सी जो हम लोग का वैल्यू है, ये हम लोग का सब, सब वैल्यू को याद रखना है। यहाँ से डायरेक्टली एज क्वेश्चन आता है। फिर हम लोग का क्या है orifice meter, venturi meter, pitot tube, यहाँ से क्या क्या मेजर किया जाता है, इसको हम लोग को देखना है। नेक्स्ट हम लोग को क्या देखना है, नेक्स्ट हम लोग को देखना है कि वायर एंड नॉचेस के अंदर हम लोग को डायरेक्ट फार्मूला क्या होता है, डिस्चार्ज कैसे मेजर किया जाता है, कौन कौन सा वैल्यू लिया जाता है, उसको देखना है। तो ऐसे ही करके हम लोग पढ़ेंगे तो अप्रोक्सीमेट हम लोग का जो सब्जेक्ट है ये Fluid mechanics, ये हम लोग ख़त्म कर सकते हैं विद इन शॉर्ट लिमिट के अंदर या शॉर्ट टाइम के अंदर अच्छा से। तो और ऐसे ही करके हम लोग को पढ़ना है। तो जो जो टॉपिक को बोले अभी तक उसको नोट डाउन करके अच्छे से पढ़ते रहिए। आशा करते हैं आप लोग का एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। थैंक यू, और सबका एग्ज़ाम अच्छा जाए ऐसा ही दुआ करेंगे और आशा करेंगे सबका एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.